Hello, good morning all of you. साथियों, रोजाना की तरह मैं विवेक कुमार अपने YouTube channel UV competitions में लेकर उपस्थित हूँ today current affairs G K MCQs। आज 22 मई वार शुक्रवार के Current Affair की हम बात करते हैं। मेरे प्यारे साथियों, video पूरा देखें, क्वेश्चन ऑफ द डे देखिए, क्वेश्चन ऑफ द डे के अलावा आप video में कंटेंट देखिए और video पूरा देखेंगे तभी आपको समझ आएगा कि हमारा कंटेंट किस लेवल का है। साथियों, रोजाना की तरह आज का video शुरू करने से पहले, यानी कि आज का Current Affair शुरू करने से पहले हम बात करते हैं कल के हमारे क्वेश्चन ऑफ द डे के क्वेश्चन की। उसका आंसर भी तो आपको बताना है ना। तो क्वेश्चन ऑफ द डे का क्वेश्चन कल हमने जो पूछा था, क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से था कि निम्न में से ऑनलाइन शिक्षा कक्षा 1 से 12 के लिए शुरू किए गए कार्यक्रम का नाम बताइए जो आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत बताया गया है। Option A PM e Vidya, option B PM e Suraksha, option C PM e Abhiyan और option D PM e Kalyan. साथियों, मुझे बहुत दुख होता है कि मैं इतनी मेहनत करके, मैं एक इंडस्ट्री में जॉब करता हूँ, उसके बावजूद मैं टाइम निकालकर Current Affair का video बनाता हूँ। इतनी मेहनत से काम करने के बावजूद मुझे किसी प्रकार का कोई रेस्पॉन्स नहीं मिल रहा है। तो साथियों, आपसे मेरा निवेदन है कि video पूरा देखें। मैं विवेक कुमार क्वालिटी में विश्वास करता हूँ, क्वांटिटी में नहीं। तो video पूरा देखेंगे तभी आपको समझ आएगा कि आपको किस लेवल का कंटेंट मिल रहा है। साथियों, इसके अलावा हमारे क्वेश्चन ऑफ द डे का आंसर भी हमें नहीं मिल रहा है, तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि क्वेश्चन ऑफ द डे का आंसर ज़रूर दें। साथियों, कल जो हमने क्वेश्चन पूछा था उस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है कि अभी हाल ही में लॉकडाउन चल रहा है, तो लॉकडाउन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आत्मनिर्भर भारत अभियान शुरू किया है और आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत ऑनलाइन शिक्षा को बढ़ावा दिया गया है, यानी कि डिजिटल एजुकेशन इन इंडिया को बढ़ावा दिया गया है। और इस डिजिटल ई एजुकेशन की कड़ी में one nation one digital platform का विस्तार किया जाएगा और इसके तहत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक कार्यक्रम शुरू किया है कक्षा 1 से 12 के लिए और उस कार्यक्रम का नाम है पीएम ई विद्या। तो ऑप्शन ए राइट आंसर है पीएम ई विद्या योजना और ये प्रोग्राम तुरंत लॉन्च किया गया है और इस प्रोग्राम को ऑनलाइन शिक्षा के लिए एक के लिए लॉन्च किया गया है। साथियों, इस प्रोग्राम की बात करें तो इस प्रोग्राम के तहत 100 विश्वविद्यालयों को 30 मई 2020 तक स्वचालित रूप से ऑनलाइन पाठ्यक्रम शुरू करने की अनुमति प्रदान की जाएगी। और साथियों, यह जो कार्यक्रम है, यह कार्यक्रम दीक्षा पोर्टल पर लॉन्च किया गया है। दीक्षा ई पोर्टल पर आपको सभी राज्यों के लिए, सभी केंद्र शासित प्रदेशों के लिए स्कूली शिक्षा का जो पाठ्यक्रम है, कक्षा एक से बारहवीं तक का जो पाठ्यक्रम है, वो है पाठ्यक्रम रेडियो, टीवी चैनल या फिर पॉडकास्ट इत्यादि के माध्यम से सुनने और देखने के लिए ई सामग्री, विशेष ई सामग्री आपको मिलेगी। तो कल का हमारा क्वेश्चन का राइट आंसर था पीएमई विद्या। साथियों, आज का क्वेश्चन ऑफ द डे भी आपको मिलेगा, तो वीडियो कंप्लीट देख लें। और उससे पहले बात करते हैं एक इंस्पायरेशनल क्वोट्स की। साथियों, जिंदगी में इंस्पायरेशन जरूरी है, विदाउट इंस्पायरेशन हम कुछ नहीं कर पाते। साथियों, तेरे खिलाफ क्या तूफान, तेरे खिलाफ क्या तूफान, क्या आंधी और क्या सुनामी करेंगे। आज बाधा बन के जो खड़े हैं, कल तुझे ये सलामी करेंगे। और साथियों, सलामी तो तभी मिलेगी जब आपको सक्सेस मिलेगी, और सक्सेस के लिए पढ़ना जरूरी है। एक शिक्षक आपको पढ़ा सकता है, दरवाजे खोल सकता है ज्ञान के, लेकिन प्रवेश तो आपको ही करना पड़ेगा। और इसी प्रवेश के साथ हम शुरू करते हैं आज का हमारा current affairs जी के क्वेश्चन संख्या फर्स्ट से। क्वेश्चन संख्या फर्स्ट है कि भारत की सिफारिश पर विश्व भर में अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस यानी कि इंटरनेशनल टी डे कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए एक मई को, ऑप्शन बी ग्यारह मई को, ऑप्शन सी इक्कीस मई को और ऑप्शन डी इकतीस मई को। साथियों, चाय, चाय पे चर्चा प्रधानमंत्री मोदी जी ने शुरू की थी, चाय पे चर्चा। आज हम इसी चाय की बात करते हैं और इसी चाय पर अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस मनाया जाता है भारत में। भारत की बात की जाए तो भारत में अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस कब मनाया जाता है? यह मनाया जाता है 21 मई को, तो ऑप्शन सी राइट आंसर है 21 मई को। पहले कब मनाया जाता था? 15 दिसंबर को। और अब कब मनाया जाता है? 21 मई को। कब से? भारत की सिफारिश पर। हम इसकी बात करेंगे कि कब से मनाया जाता है साथियों। तो राइट आंसर क्या हुआ आपका? 21 मई। साथियों, अंतर्राष्ट्रीय चाय जो दिवस है, इसको मनाने का उद्देश्य क्या है? इसको मनाने का उद्देश्य है चाय श्रमिकों के अधिकारों, दैनिक मजदूरी, सामाजिक सुरक्षा, रोजगार सुरक्षा और स्वास्थ्य की स्थिति को बेहतर करने के लिए प्रोत्साहित करना।
और चाय उत्पादक देश इस जो व्यवसाय है, चाय के व्यवसाय से बहुत लाभ कमाते हैं, लेकिन चाय के बागानों में काम करने वाले मजदूरों की हालत आज भी खराब है। आज भी उन्हें दिहाड़ी का दस रुपया, बीस रुपया, तीस रुपया मिलता है। तो उन श्रमिकों की स्थिति को सुधारने के लिए और उत्पादकों की स्थिति को सुधारने के लिए अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस मनाया जाता है। बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस के इतिहास की, तो अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस का इतिहास संयुक्त राष्ट्र महासभा ने भारत द्वारा अक्टूबर 2015 में चाय पर अंतर्राष्ट्रीय खाद्य और कृषि संगठन एफ ए ओ के अंतर सरकारी समूह की बैठक में दिए गए प्रस्ताव के बाद 21 मई को अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस के रूप में घोषित किया। यानी कब घोषित किया था? अक्टूबर 2015 में भारत ने। इससे पहले साल 2019 से पहले की बात की जाए तो साल 2019 से पहले 15 दिसंबर को चाय उत्पादक देशों Bangladesh, Sri Lanka, Nepal, Vietnam, Indonesia, Kenya, Malawi, Malaysia, Uganda, Bharat और तंजानिया में अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस के रूप में मनाया जाता था। यानी कि पहले क्या था? 15 दिसंबर, भारत की सिफारिश पर किया गया 21 मई इंटरनेशनल टी डे, अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस। साथियों, इसमें एक क्वेश्चन हमारे पास आया, बहुत छोटा सा क्वेश्चन है कि एफ ओ ए ओ अंतर्राष्ट्रीय खाद्य और कृषि संगठन, इसकी बात की जाए, इसको कहते हैं फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन। इसका मुख्यालय है रोम में, और रोम कहाँ है? इटली में। और इटली की कौन है? सोनिया ताई। स्थापना कब हुई थी एफ ए ओ की? 16 अक्टूबर 1945 को। और इसके महानिदेशक कौन है? क्वे डोंग्यो। साथियों, बात करते हैं चाय। आखिर चाय है क्या? चाय जो कि लंबे समय से सेवन किया जा रहा है, जिसको पिया जाता है चाय को, आखिर वह चाय है क्या? साथियों, इस चाय की हम बात करें तो यह जो चाय है, यह चाय कैमेलिया सिनेसिन्स पौधे से बनने वाला एक पेय पदार्थ है, जो कि दुनिया में सबसे ज्यादा पिया जाने वाला पेय पदार्थ है, पानी के बाद। साथियों, पहले नंबर पर नहीं है, पहले नंबर पर पानी है। पानी के बाद दुनिया में सबसे ज्यादा पिए जाने वाला पदार्थ क्या है? चाय। और ऐसा माना जाता है कि चाय की उत्पत्ति उत्तर पूर्वी भारत, उत्तर म्यांमार और दक्षिणी पश्चिमी चीन में हुई थी, लेकिन अभी तक इसके मूल स्थान के बारे में कोई विश्वसनीय जानकारी या विश्वसनीय प्रमाण नहीं मिला है। और इस बात के कुछ प्रमाण मिलते हैं कि चीन में लगभग 5000 साल पहले चाय पी जाती थी।
और चाय का सेवन क्यों किया जाता है, चाय को क्यों पिया जाता है, इसको पीने के कारण क्या है, इसको एंटीऑक्सीडेंट और वजन घटाने के प्रभावों के लिए भी स्वास्थ्य लाभ और कल्याणकारी माना जाता है। ग्रीन टी, ब्लैक टी, ठीक है, बहुत सारे रेड टी, और कई समुदायों में इसका सांस्कृतिक महत्व भी है। तभी तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने चाय पर चर्चा की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या दो, भारत में हर साल आतंकवाद विरोधी दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए 21 मई को, ऑप्शन बी 21 जून को, ऑप्शन सी 1 नवंबर को और ऑप्शन डी 31 दिसंबर को। साथियों, एंटी टेररिज्म डे यानी कि आतंकवाद विरोधी दिवस भारत में हर साल कब मनाया जाता है? 21 मई को। ऑप्शन ए राइट आंसर 21 मई। साथियों, इस दिन यानी कि 21 मई को आतंकवादियों द्वारा की जाने वाली हिंसा के बारे में जागरूकता फैलाई जाती है। इसके अलावा आतंकवाद विरोधी दिवस युवाओं को आतंकवाद के खिलाफ जानकारी प्रदान करने, मानवीय पीड़ा और जीवन पर इसके प्रभाव के बारे में जानकारी देने के लिए मनाया जाता है। और यह दिन लोगों को आतंकवाद के एक असामाजिक कृत्य से भी अवगत कराता है। साथियों, बात करते हैं आतंकवाद विरोधी दिवस यानी कि एंटी टेररिज्म डे की, क्यों शुरुआत हुई थी इस दिवस की? तो साथियों, 21 मई उन्नीस सौ इक्यानवे को भारत के सातवें प्रधानमंत्री, जो कि युवा प्रधानमंत्री थे, राजीव गांधी की पुण्यतिथि की स्मृति में यह दिवस मनाया जाता है। राजीव गांधी की तमिलनाडु के आतंकवादी संगठन तमिल टाइगर्स इलम यानी कि लिट्टे द्वारा एक हमले में हत्या कर दी गई थी। जब इनकी हत्या हुई 21 मई उन्नीस सौ इक्यानवे को, को तो उसके बाद वीपी सिंह की सरकार आई और वीपी सिंह की सरकार ने 21 मई को आतंकवाद विरोधी दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया था, मनाने की घोषणा की थी। तभी से यह दिन 21 मई को आतंकवाद विरोधी दिवस के रूप में मनाया जाता है। और यह हमारे प्रधानमंत्री, सातवें प्रधानमंत्री थे राजीव गांधी, जो कि सोनिया गांधी वर्तमान में जो राष्ट्रीय अध्यक्ष है कांग्रेस की, उनके पति और राहुल गांधी के पिता। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या तीन, निम्न में से किसे भारतीय इस्पात संघ यानी कि इंडियन स्टील एसोसिएशन ने अपना नया अध्यक्ष नियुक्त किया है? Option A Rohit Kapoor, option B Dilip Oommen, option C Atul Anjan और ऑप्शन डी टी सी नरेंद्रन। तो साथियों, अभी वर्तमान में भारतीय इस्पात संघ यानी कि इंडियन स्टील एसोसिएशन ने अपना नया अध्यक्ष नियुक्त किया है दिलीप उम्मेन को। इनको option B right answer Dilip Oommen. और दिलीप उम्मेन की बात की जाए तो ये वर्तमान में Arcelor Mittal Nippon steel India के सीईओ हैं तथा उन्हें अगले दो वर्षों के लिए सर्वसम्मति से अध्यक्ष चुना गया है।
ये क्या है, टाटा स्टील के जो सीईओ है टीसी नरेंद्रन, उनका स्थान लेंगे, यानी कि इनको रिप्लेस करके इनका ये स्थान लेंगे दिलीप उम्मेन। ये, ये क्या है, टीसी नरेंद्रन 1 मई से अध्यक्ष के पद से हट जाएंगे। इन्होंने अपने अध्यक्ष के पद से हटने का फैसला ले लिया है। दिलीप उम्मेन की बात की जाए तो दिलीप उम्मेन को 37 साल का तो अनुभव है। इसके अलावा उम्मेन जो है वो भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान यानी कि आईआईटी खड़गपुर के पूर्व छात्र होने के साथ साथ पेशेवर अनुभवी है। बात करते हैं भारतीय इस्पात संघ यानी कि इंडियन स्टील एसोसिएशन की, तो साथियों इंडियन स्टील एसोसिएशन की स्थापना हुई थी 2014 में और इसका मुख्यालय नई दिल्ली, हमारे देश की राजधानी दिल्ली है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या 4, निम्न में से किस राज्य की ग्रामीण आजीविका मिशन की महिलाओं द्वारा दीदी वाहन सेवा शुरू की गई है? Option A Rajasthan, option B Gujarat, option C Uttar Pradesh और ऑप्शन डी मध्य प्रदेश। साथियों अभी हाल ही में आदिवासी बहुल झाबुआ जिले में ग्रामीण आजीविका मिशन की महिलाओं द्वारा दीदी वाहन सेवा शुरू की गई है। तो आदिवासी बहुल झाबुआ जिला किस राज्य में है? मध्य प्रदेश राज्य में, जिसके मुख्यमंत्री है शिवराज सिंह चौहान, राज्यपाल है लालजी टंडन। और मध्य प्रदेश राज्य की ग्रामीण आजीविका मिशन की महिलाओं ने, जो कि आदिवासी बहुल की महिलाएं हैं, उन्होंने दीदी वाहन सेवा शुरू की है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर है मध्य प्रदेश। नेक्स्ट बात की जाए दीदी वाहन सेवा के बारे में, तो दीदी वाहन सेवा ग्रामीण महिलाओं के लिए सुरक्षित प्रसव के लिए शुरू की गई है, जो आदिवासी क्षेत्रों में गर्भवती ग्रामीण महिलाओं के लिए एक जीवन रेखा साबित होती है। इसके तहत आपातकालीन सेवाओं के लिए वाहन उपलब्ध रहेगा। और यह है ग्रामीण आजीविका मिशन की महिला झाबुआ के पेटलावद विकास खंड की 10 ग्राम पंचायतों के 29 गांवों में शुरू की गई दीदी वाहन सेवा के तहत पूरी तरह से फ्री वाहन सेवा प्रदान कर रही है। और दीदी वाहन सेवा का जो खर्च है वो महिलाओं द्वारा अपनी बचत पर अर्जित ब्याज के माध्यम से वहन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या 5, निम्न में से किस राज्य में आईआरडीए लाइसेंस प्राप्त बीमा मध्यस्थ इंटीग्रेटेड रिस्क इंश्योरेंस द्वारा मी अन्नपूर्णा नामक एक पहल शुरू की गई है? ऑप्शन ए राजस्थान में, ऑप्शन बी महाराष्ट्र में, ऑप्शन सी ओडिशा में और ऑप्शन डी केरल में। तो मेरे साथियों मी अन्नपूर्णा जो पहल है वो शुरू की गई है महाराष्ट्र राज्य में। Option B right answer Maharashtra.
इस पहल के बारे में बात की जाए, कौन सी मी अन्नपूर्णा पहल की बात की जाए तो मी अन्नपूर्णा जो पहल है वह एकीकृत जोखिम बीमा द्वारा किसानों और कृषि समुदाय के कल्याण के लिए एक कॉरपोरेट सामाजिक जिम्मेदारी के रूप में अपनी प्रतिबद्धता के तहत शुरू की गई है। और यह पहल तीन कारकों पर काम करती है। पहला है एक्सपर्टीज, दूसरा है एंगेजमेंट और तीसरा है एंटिलमेंट। साथियों, मी अन्नपूर्णा जो योजना है वो कृषक समुदाय के उत्थान के क्रम उन्हें दीर्घकालिक स्थायी कार्यक्रम प्रदान करके उनकी आय की निरंतरता के लिए आत्मनिर्भर महाराष्ट्र के भूमिपुत्र के लिए एकीकृत जोखिम बीमा की प्रतिबद्धता है, इंटीग्रेटेड इंश्योरेंस की प्रतिबद्धता है। महाराष्ट्र जो राज्य है उसके मुख्यमंत्री कौन है? उद्धव ठाकरे। राजधानी है मुंबई। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या छः, हर साल विश्व स्तर पर संवाद और विकास के लिए सांस्कृतिक विविधता का विश्व दिवस यानी कि world day for cultural diversity for dialogue and development कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए पाँच मई को, ऑप्शन बी इक्कीस मई को, ऑप्शन सी सत्रह जून को और ऑप्शन डी इकतीस अगस्त को। तो मेरे प्यारे साथियों, संवाद और विकास के लिए सांस्कृतिक विविधता का विश्व दिवस यानी कि world day for culture diversity for dialogue and development मनाया जाता है इक्कीस मई को। ऑप्शन बी राइट आंसर इक्कीस मई। इस दिवस की बात की जाए तो इस दिवस को मनाए जाने का उद्देश्य सांस्कृतिक संवाद, विविधता और समावेशन के महत्व को लेकर जागरूकता बढ़ाने के साथ साथ सांस्कृतिक अभिव्यक्तियों की विविधता के संरक्षण और संवर्धन पर यूनेस्को कन्वेंशन के चार लक्ष्यों को आगे बढ़ाना है। और वो चार लक्ष्य कौन-कौन से हैं? पहला लक्ष्य है सांस्कृतिक वस्तुओं और सेवाओं के संतुलित प्रवाह को बनाए रखना और कलाकारों और सांस्कृतिक पेशेवरों की गतिशीलता बढ़ाना। दूसरा लक्ष्य क्या है? सतत विकास ढांचे में संस्कृति को जोड़ना। तीसरा लक्ष्य क्या है? मानव अधिकारों और मौलिक स्वतंत्रता को बढ़ावा देना। और चौथा लक्ष्य है संस्कृति के लिए शासन की स्थायी प्रणालियों का समर्थन करना। इन चार लक्ष्यों के लिए के उद्देश्य से संवाद और विकास के लिए सांस्कृतिक विविधता का विश्व दिवस मनाया जाता है। बात करें इस दिवस की तो यह दिवस संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन यानी कि यूनेस्को ने वर्ष 2001 में अफगानिस्तान के बामियान की बुद्ध प्रतिमा को तोड़ने के परिणाम स्वरूप सांस्कृतिक विविधता पर सार्वभौमिक घोषणा को अपनाया था, जिसके बाद दिसंबर 2002 में यूएन जनरल असेंबली ने अपने सत्तावन बटा दो सौ उनचास प्रस्ताव के से हर साल 21 मई को संवाद और विकास के लिए सांस्कृतिक विविधता का विश्व दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की। साथियों, बात आ गई यूनेस्को की।
यूनेस्को की बात की जाए तो इसकी स्थापना कब हुई थी? 4 नवंबर उन्नीस सौ छियालीस को। मुख्यालय क्या है? फ्रांस के पेरिस में। और इसके वर्तमान अध्यक्ष कौन है यूनेस्को के? आंड्रे अजोल। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या 7, निम्न में से किस केंद्र शासित प्रदेश के सूचना और जनसंपर्क विभाग ने सुकून कोविड उन्नीस बीट द स्ट्रेस नामक एक नया कार्यक्रम शुरू किया है? Option A New Delhi, option B Leh Ladakh, option C Jammu Kashmir, option D Daman व दीव। साथियों, अभी हाल ही में कोविड उन्नीस के चलते हुए सूचना और जनसंपर्क विभाग ने सुकून कोविड उन्नीस बीट द स्ट्रेस एक कार्यक्रम शुरू किया है। और एक कार्यक्रम किस केंद्र शासित प्रदेश ने किया है? जम्मू एंड कश्मीर, यानी कि Jammu Kashmir. Option C right answer, Jammu Kashmir. यह जो कार्यक्रम है ये लॉकडाउन से पड़ने वाले मनोवैज्ञानिक प्रभाव को दूर करने के लिए अपनाए जाने वाले उपायों के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए शुरू किया है। इस कार्यक्रम सुकून कोविड उन्नीस बीट द स्ट्रेस का उद्देश्य क्या है? नागरिकों के मानसिक स्वास्थ्य को बेहतर रखना और कोविड उन्नीस से संबंधित समस्याओं का निदान करना है। यानी कि यह an initiative by DIPR to spread awareness about the psychological effect of lockdown and measure to be adopted to tide over these tough times. ये जो कार्यक्रम है सुकून कोविड उन्नीस बीट द स्ट्रेस, इसका प्रसारण दूरदर्शन डीडी कश्मीर, दूरदर्शन कश्मीर चैनल पर हर मंगलवार को सुबह 9 बजे किया जाएगा, जिसके दौरान मनोचिकित्सक, प्रख्यात चिकित्सक और वैज्ञानिक मनोवैज्ञानिक स्वास्थ्य पर अपने, अपने विचार साझा करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या 8, निम्न में से किस ई कॉमर्स कम, दिग्गज कंपनी ने अपने ग्राहकों को डिजिटल मोटर बीमा पॉलिसी की सुविधा देने के लिए बजाज एलियांज जनरल इंश्योरेंस के साथ समझौता किया है? Option A Flipkart, option B Amazon, option C Club Factory और ऑप्शन डी अलीबाबा। तो साथियों, अभी हाल ही में एक दिग्गज कंपनी है फ्लिपकार्ट, इसने अपने ग्राहकों को डिजिटल मोटर बीमा पॉलिसी की सुविधा देने के लिए बजाज एलियांज के साथ समझौता किया है। तो ऑप्शन ए राइट आंसर है फ्लिपकार्ट। बीमा कंपनी और ई कॉमर्स प्रमुख के बीच ये साझेदारी फ्लिपकार्ट के उन ग्राहकों को या उन, उनके वाहनों को सुरक्षित रखने के लिए सहज, सुलभ और फ्लेक्सिबल समाधान प्रदान करेगी।
ये एक उपयुक्त समाधान प्रदान करने के लिए ही फ्लिपकार्ट ने शुरू किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या 9, निम्न में से किसे केंद्रीय मंत्रिमंडल की नियुक्ति समिति ने राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक यानी कि National Bank for Agriculture and Rural Development का अध्यक्ष नियुक्त किया है? Option A Harendra Singh, option B Subhash Chandra Barala, option C Govinda Rajulu Chintala और ऑप्शन डी अतुल अग्निहोत्री। तो साथियों अभी नाबार्ड यानी कि National Bank for Agriculture and Rural Development ने अपना नया अध्यक्ष नियुक्त किया है गोविंदा राजुलू चिंटाला को। ऑप्शन सी राइट आंसर है गोविंदा राजुलू चिंटाला। और साथियों यह जो है नाबार्ड में मुख्य महाप्रबंधक के रूप में सेवारत है और जुलाई 2022 में सेवानिवृत्ति तक पद पर बने रहेंगे। यह डॉक्टर हर्ष कुमार भानवाला जो कि नाबार्ड के अध्यक्ष हैं उनका स्थान लेंगे। नेक्स्ट और आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन संख्या 10, वर्ल्ड बैंक ग्रुप ने किसे अपना नया उपाध्यक्ष और मुख्य अर्थशास्त्री नियुक्त किया है? ऑप्शन ए जैक जोन्स को, ऑप्शन बी कारमेन रेनहार्ट को, option D C Frederick Benjamin को, ऑप्शन डी अब्दुल नाजिर को। तो साथियों नया अध्यक्ष सॉरी उपाध्यक्ष और मुख्य अर्थशास्त्री वर्ल्ड बैंक ने किसे नियुक्त किया? कारमेन रेनहार्ट को। ऑप्शन बी कारमेन रेनहार्ट, ये एक लेडी है जो कुछ इस तरह से दिखती है। बात करें कारमेन रेनहार्ट की तो इनकी नियुक्ति 15 जून 2020 से प्रभावी होगी और कारमेन रेनहार्ट आईएमएफ में वरिष्ठ नीति सलाहकार एवं उपनिदेशक और इन्वेस्टमेंट बैंक बियर स्टर्न्स में उपाध्यक्ष और मुख्य अर्थशास्त्री का कामकाज संभाल चुकी है। उन्हें अर्थशास्त्र में किंग जुआन कार्लोस पुरस्कार और एनएबी के एडम स्मिथ पुरस्कार से सम्मानित भी किया जा चुका है। और कारमेन रेनहार्ट को प्रकाशनों और विद्वानों के उद्धरणों के आधार पर दुनिया भर के शीर्ष अर्थशास्त्रियों में से चुना गया है। इनकी बात की जाए कारमेन रेनहार्ट की तो वे फाइनेंस में Bloomberg markets most influence 50 foreign policy के टॉप 100 ग्लोबल थिंकर्स और थॉमसन रॉयटर्स की दुनिया की सबसे प्रभावशाली साइंटिफिक माइंड्स की सूची में शुमार है। तो साथियों ये था आज का हमारा current affairs जीके। और बात करते हैं आज के क्वेश्चंस ऑफ द डे की। आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है कि इन दिनों चर्चा में रहा इनाम प्लेटफॉर्म सॉरी पोर्टल किससे संबंधित है? ऑप्शन ए गरीब कल्याण योजना से, ऑप्शन बी कोविड उन्नीस के से बचाव से, ऑप्शन सी कृषि उत्पादों को ऑनलाइन बेचने से, ऑप्शन डी आधार डेटा में संपादन से। और इसका राइट आंसर आपको Comment box में देना है या मॉर्निंग में दीजिए।
तो साथियों video पूरा देखिए करें, डेली आपको अच्छा अच्छा कंटेंट मिलेगा। तो करंट पढ़िए साथियों, करंट इतना विस्तार से करंट आपको नहीं मिलेगा कहीं भी। साथियों video अच्छा लगे तो लाइक करें। इसके अलावा video का PDF Download करें। PDF Download करने का लिंक video के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। हमारे YouTube channel UV Competitions को सब्सक्राइब करें। Thank you so much, धन्यवाद। और साथियों स्टे होम बी सेफ, घर पर रहे, सुरक्षित रहे, कोरोना वायरस महामारी से बचे। लॉकडाउन खुल गया तो इसका मतलब ये नहीं कि आप कहीं भी घूमिए, ज़रूरी काम से ही घर से बाहर निकले। आपका दिन शुभ हो। मिलते हैं एक नए video के साथ हमारे अपने YouTube channel UV Competitions पर।